नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री मैया योजना शुरू, बारह हजार देगी राज्य सरकार। मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की शुरुआत रविवार को मुख्यमंत्री Hemant Soren ने पाकुड़ के गाय बथान गाँव से की है। इस मौके पर आयोजित सभा में उन्होंने सरकार की उपलब्धियों के साथ राज्य की बदलती सियासी सरगर्मी का भी जिक्र किया और विपक्ष पर भी हमला बोला। हेमंत ने कहा, मुझे जेल में डालकर लोकसभा चुनाव करा दिया, बाहर रहते तो झारखंड में भाजपा को दो सीट भी नहीं मिलती। अब हमारे मंत्री विधायक को तोड़ने का काम कर रहे हैं। लोकसभा चुनाव के दौरान भी तोड़ने जोड़ने का काम किया था। यही कारण है कि अयोध्या में भगवान राम ने इन लोगों से मुंह मोड़ लिया है। सीएम ने मैया योजना का जिक्र करते हुए कहा, आज से राज्य की हर महिला को साल में बारह हजार रुपये राज्य सरकार देगी। चालीस लाख से अधिक महिलाओं के आवेदन स्वीकृति हो चुके हैं। हर माह की पंद्रह तारीख तक राशि पहुँच जाएगी। एक घर में जितनी महिलाएँ होंगी सभी के खाते में राशि जाएगी। पाकुड़ की इक्यासी हजार महिलाओं के खाते में रविवार को पैसे पहुँच गया है। इससे पहले मुख्यमंत्री ने पाकुड़ में एक सौ इक्कीस पॉइंट एक दो चार तीन करोड़ रुपए की परिसंपत्तियों का वितरण किया है। रिम्स में आज सातवें दिन हड़ताल, वार्ड में भर्ती मरीज परेशान। कोलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज में प्रशिक्षु डॉक्टर के साथ दुष्कर्म के बाद हत्या का मामला अब तक गरमाया हुआ है। घटना को लेकर डॉक्टरों में अब भी रोष है। जूनियर डॉक्टरों की हड़ताल के कारण राज्य के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में सोमवार को लगातार सातवें दिन मरीजों को इलाज की सुविधा नहीं मिल सकी। पिछले मंगलवार से शुरू हुए जूनियर डॉक्टरों की हड़ताल मांगे नहीं माने जाने के कारण अब तक जारी है। हड़ताल के कारण ओपीडी सेवा और नियमित ऑपरेशन पूरी तरह से ठप है। भर्ती मरीज को भी वार्डों में भर्ती मरीजों को एक चिकित्सा देखने पहुँचते हैं। इसके बाद एक भी जूनियर डॉक्टर वार्ड में मौजूद नहीं रहते। झारखंड के चार जिलों में आज भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट। झारखंड में मानसून अभी सक्रिय रहेगा। राज्य के विभिन्न हिस्सों में सोमवार को बारिश होगी। सोमवार को खूंटी समेत पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा और गुमला जिले में भारी बारिश होने का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है, जबकि राज्य के अन्य हिस्सों में कहीं-कहीं भारी बारिश होने का येलो अलर्ट भी पूर्वानुमान है। मौसम विभाग के अनुसार बांग्लादेश और उससे सटे पश्चिम बंगाल के ऊपर बने गहरे निम्न दबाव क्षेत्र की दिशा में परिवर्तन हुआ है। अब यह पश्चिम की बजाय उत्तर की ओर बढ़ रहा है। बावजूद इसके अगले दो तीन पूरे राज्य में बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में पिछले 24 घंटे के दौरान मानसून की गतिविधि कुछ कमजोर रही है।
राशन कार्ड जांच के लिए चलाया जाएगा अभियान। रांची जिले में गलत तरीके से राशन कार्ड बनाए गरीबों का अनाज खाने वाले के खिलाफ जिला प्रशासन अभियान चलाएगा। जिला प्रशासन को मिली शिकायतों की जांच के साथ घर घर जाकर भी राशन कार्ड धारकों का भौतिक सत्यापन किया जाएगा। अयोग्य लोगों के पास राशन कार्ड मिलने के बाद उन पर तत्काल जुर्माना लगाया जाएगा और प्राथमिकी भी दर्ज की जाएगी। जब से राशन का उठाव किया जा रहा है, उस समय से अनाज की बाजार दर के साथ 10% ब्याज की राशि जुर्माना में वसूली जाएगी। रांची जिले में राशन कार्ड के लिए छिहत्तर हजार आवेदन लंबित हैं। रिक्ति नहीं रहने के कारण आवेदनों का कार्ड नहीं बन सका है। जिला प्रशासन के अनुसार अपात्र लोग गरीबों का राशन नहीं ले सके, इसके लिए अब डीलरों को भी जवाबदेही बनाया जाएगा। डीलरों को राशन देते समय संपन्न लोगों की पहचान करनी होगी। सभी बहनों को 12 दिनों में पहली किस्त मिलेगी। cm Hemant Soren ने एक्स पोस्ट के जरिए मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना को अभूतपूर्व सफलता बताया है। उन्होंने आंकड़े प्रस्तुत करते हुए बताया है कि योजना के लिए मात्र 15 दिनों में 43 लाख आवेदन प्राप्त हुए हैं। 40 लाख आवेदनों को प्रशासनिक स्वीकृति दी जा चुकी है। बहनों के खाते में रविवार से सम्मान राशि का भुगतान शुरू कर दिया गया है। आगे की योजना पर प्रकाश डालते हुए सीएम ने कहा है कि अगले 12 दिनों में प्रमंडलवार सभी बहनों के खाते में पहली किस्त जमा होगी। उन्होंने जानकारी दी है कि जिन बहनों ने अभी तक आवेदन नहीं किया है, वे अपने नज़दीकी प्रज्ञा केंद्र में किसी भी समय आवेदन कर सकती हैं। उन्होंने इस उपलब्धि को अद्भुत बताया है और इसके लिए सरकार के हर कर्मचारी, सीएससी कर्मियों और राज्य की सभी बहनों का हार्दिक आभार भी जताया। उन्होंने कहा है कि यह योजना झारखंड की महिलाओं के सशक्तिकरण और आर्थिक स्वतंत्रता की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। राखी का मुहूर्त आज दोपहर डेढ़ बजे से। रक्षाबंधन पर इस बार भी भद्रा का साया है, इस वजह से सोमवार को राखी बांधने का शुभ मुहूर्त दोपहर एक बजकर तीस मिनट के बाद से है। ज्योतिषियों की राय में शुभ कार्यों में भद्रा का ध्यान रखना चाहिए। रक्षाबंधन का पर्व सनातन संस्कृति के पांच प्रमुख पर्वों में से एक है। बता दें, भद्रा के साये में राखी नहीं बांधी जाती है। धार्मिक आधार पर यदि भद्रा का साया हो तो राखी नहीं बांधी जाती। भद्रा को क्रूर और आसुरी प्रवृत्ति माना गया है। ज्योतिषियों की राय में राखी का सीधा संबंध सूर्य और मंगल से है। माना जाता है कि संध्या काल के बाद राखी नहीं बांधनी चाहिए। वहीं विषम परिस्थितियां अपवाद हैं, इसलिए 19 अगस्त को शाम छः बजकर छब्बीस मिनट तक राखी बांध लेनी चाहिए। विषम परिस्थितियों में रात्रि बारह बजकर पच्चीस मिनट तक का समय है।
Jharkhand के तीन शहरों को मिलेगी नई इलेक्ट्रिक बसें। Jharkhand के तीनों प्रमुख शहरों में नगर निगम के माध्यम से प्रधानमंत्री ई बस सेवा की शुरुआत की जानी है। इसके तहत राजधानी रांची, धनबाद एवं जमशेदपुर को 100-100 इलेक्ट्रिक बसें मिलेगी, जिसका संचालन निजी ऑपरेटरों के द्वारा सरकारी दिशा निर्देश के अनुसार किया जाएगा। जिन तीन तरह की बसों की खरीदारी प्रस्तावित है, उनमें स्टैंडर्ड, मिडी एवं मिनी बसों का चयन किया गया है। इन बसों के संचालन पर केंद्र सरकार से प्रति किलोमीटर की दर पर सहयोग राशि प्रदान की जानी है। राज्य सरकार इस योजना के तहत जितनी बसों की मांग करेगी, उतनी ही संख्या में बसों के स्क्रैप में भेजे जाने का प्रमाण देना होगा। पूर्व में जवाहरलाल नेहरू शहरी पुनरुद्धार मिशन के तहत इन प्रमुख शहरों में सौ सौ बसें दी गई थी, जो कि अब कबाड़ हो चुकी है। चंपाई सोरेन बोले, सीएम पद से हटाकर किया अपमान। Jharkhand के पूर्व सीएम और जेएमएम नेता चंपई सोरेन के भाजपा में शामिल होने की खबर मिलते ही दिल्ली से लेकर Jharkhand तक सियासी हलचल तेज हो गई है। शनिवार शाम चंपाई सोरेन दिल्ली के लिए निकले और विधायकों संग रविवार को दिल्ली पहुँच गए। राजनीतिक चर्चाओं के बीच उन्होंने अपने आधिकारिक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर ट्वीट कर भाजपा में शामिल होने की वजह बताई है। चंपाई सोरेन ने एक्स पर लिखा है कि इतने अपमान और तिरस्कार के बाद मुझे वैकल्पिक रास्ता तलाशने पर मजबूर होना पड़ा। भारी मन से मैंने विधायक दल की बैठक में कहा है कि आज से मेरे जीवन का एक नया अध्याय शुरू होने जा रहा है। इसमें मेरे पास तीन विकल्प थे। पहला, राजनीतिक से संन्यास लेना, दूसरा, अपना अलग संगठन बनाना और तीसरा, अगर इस रास्ते पर कोई साथी मिले तो उसके साथ आगे का सफ़र तय करना। Jharkhand विधानसभा चुनाव में जीत को लेकर बीजेपी का प्लान तैयार। Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा ने अब सीटों के हिसाब से समीकरण साधने का काम प्रारंभ कर दिया है। प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी, पूर्व केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, अनुसूचित जनजाति मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष समीर उरांव जैसे बड़े नाम को पार्टी आदिवासी सुरक्षित सीट से चुनाव में उतारेगी। हालाँकि प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी अभी राजधनवार की सामान्य सीट से विधायक हैं, लेकिन सुरक्षित सीटों पर जीत सुनिश्चित करने के लिए पार्टी उन्हें भी किसी ऐसी ही सीट से उम्मीदवार बना सकती है। बता दें, भाजपा के राजनीतिकारों का मानना है कि सामान्य सीट पर तो उसकी स्थिति मजबूत है, जबकि कदावर नेताओं को सुरक्षित सीट से उतारने का फायदा मिल सकता है। भाजपा के चुनाव सह प्रभारी और असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने पार्टी के वरिष्ठ नेताओं को इसके लिए तैयार करने का संदेश दे दिया है।
विश्वविद्यालय और कॉलेजों में सितंबर होगा पोषण माह। भारत सरकार के महिला एवं बाल विकास विभाग की ओर से उच्च शिक्षण संस्थानों को सितंबर को बतौर पोषण माह मनाने के दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। इसे पोषण माह 2.0 नाम दिया गया है। इसके तहत झारखंड के सभी विश्वविद्यालय व कॉलेज में राष्ट्रीय सेवा योजना की ओर से एक इकतीस सितंबर तक पोषण माह मनाया जाएगा। यह पांच बिंदुओं पर केंद्रित होगा, जिनमें एनीमिया, विकास निगरानी, पूरक आहार, पोषण भी पढ़ाई भी और बेहतर प्रशासन, पारदर्शिता और कुशल सेवा वितरण के लिए प्रौद्योगिकी शामिल है। पोषण माह एक जन आंदोलन के रूप में मनाया जाएगा। धन्यवाद।